स्वामी नारायन हरे वचनामरत गरडा प्रतम प्रक्रन्नु एक सट्मू बली राजानू स्वामी नारायन हरे सम्वधढार सोने छोंतेर ना फागनवदी त्रीदने दिवस श्रिजी महराज श्रीगरणा मद्धे दादा खाचना दरबारमा श्रेवासुदेव नारायन ना मंदिर नियागळ लिमडाना व्रक्षने हेठे ओटाने विशे ढोलिया उपर विराज मानत ने हीर कोर्णू श्वेत धोत्यू मस्तके बांधि हतू ने श्वेत पशेडी ओढी हती ने श्वेत खेस पैर्यो हतो ने कंठमा श्वेत पुष्पना हार धारन कर्याता ने श्वेत पुष्पना तोरा पागमा डाबी कोरे लटकता हता ने पूताना मुखार विन्यागर तथा देश देश ना हरिवक्तनी सभावराईने बेठी हती। पची मुक्तान स्वामिये प्रश्ण पुछो जे काम, रोध, लोब तथा भई, एमने योगे करीने पन धिरस डगे नहीं, त्यनों शो उपाये छे। पची श्रिजी माराज बल्याजे, तुन देश नहीं, तो देश थी नोखो, ने सर्वेनों जाननारो, एवो जे आत्मा तेशु। एवी जे आत्मनिष्ठा, ते जारे अत्तिशे द्रण थाई, त्यारे कोई रिते करीने धिरस डगे नहीं, अने आत्मनिष्ठा विना विजा अने कुपाय करे, तो पन धिरज रहे नहीं, पची ब्रह्मान स्वामिये पुछुजे, ज्यात्मनिष्ठा होई, ते अंत्त समे केटली सहाय करे छे, पची श्रिजी माराज बल्याजे, जेम नदी तरवी होई, त्या तो जेने तरता आवड़तु होई, ते तरी जाए, ने जेने तरता नवड़तु होई, ते तो उभो थै रहे, पण जारे समुद्र तरवो होई, जारे तो ते बेईने वहाणनु काम पड़े छे, तेम टाड, तड़को, भूख, तरस, मान, अपमान, सूख, दूख, ते रुपी जे नदी, तेने तो आत्मनिष्ठा वालो होई, ते तरी जाय, पण मृत्यु समय, तो समुद्र जेवो छे, माटे त्यांतो आत्मनिष्ठा वालो होई, तथा वगर आत्मनिष्ठा वालो होई, ए बेईने भगवाननी उपासना रुपी वहाणनु काम पड़े छे, माटे अंतकाले तो भगवाननो द्रण आश्रो होई, त अंत समय, आत्मनिष्ठा काई काम्मा ओती नथी, ते सारू भगवाननी उपासनाने द्रण करिने राखवी, पचि वळी मुक्तानन स्वामिये पुछूजे, भगवाननो भक्त होई, तेने सिद्धियो आडि आवे छे, ते जने भगवानना निष्चयमा डग्मगाठ होई तेने जावे छे, कि ए निष्चय वालाने आवे छे, पचि श्रिजी महराज बोले आजे, सिद्धियो तो जेने परिपक्व भगवाननो निष्चय होई, तेने जावे छे, अने बिजाने तो सिद्धियो गणी दुर्लब छे, अने ए सिद्धियो ने पन ए भग्तनी परिक लिवासारू भगवान अज प्रेरे छे, जे एने मारी उपर घणु हे छे, के सिद्धिय उपर घणु हे छे, एविरी ते भगवान पोताना भक्तनी परिक्षा जुए छे, पछी जो ए पाको भक्त होई, ने भगवान विना बिजु काई नई छे, ने निर्वास्तनी एवो एकांतिक भक्त होई, तो भगवान पोते ते भक्तने वश्ट है जाये छे, जें वामन जिये बडी राजानू त्रिलोकिनू राज्य लैलिदू, अने चौदलोकना बेड़ पगला कर्या, अने त्रिजा पगला सारू, ते बडी राजाये पुतानू शरीर आप्यू, एवी रिते श्रद्धा सहीत भगवानने सर्वस्वा आप्यू, तो अए भगवाने एने वगरमा के बांध्यो, तो पन भक्ति थकी पड़ो नहीं, त्यारे एवी पोतानी अनन्य भक्ति जोईने, पोते भगवान ते बडी ना बंधनमा आवता हवा, अने भगवाने तो बडी राजाने क्षण मात्र बांध्यो तो, अने भगवान तो एनी बक्ति रुपी दोरिये करिने बंधाया छे, ते आज दिवस सुधी पन अखंड भगवान बडी ने दरवा जिवबा छे, अने बडी राजानी द्रश्टी थकी, पड़ मात्र पन भगवा छेटे थता न थी, एवी रीते आपने पन बिजी सर्ववास्ना टाली ने अने भगवानने सर्वस्व अरपन करी ने भगवानना दास थाई रहिशू, अने एम करताई भगवान आपनने वदू दुख देशे, तो भगवान पन पोते आपने वश थाई जशे, शामाटे, जे पोते भग्त वस्वल छे, आने कृपा सिंदू छे, ते जेनी पोताने विशे, अती द्रण भग्ती देखे, तेने पोते आधिन थाई जाई छे, पची ते प्रेम भग्तिये युक्त, जे भग्तनु मन, ते मन रुपी दोरिये करीने बंधन मा आवे छे, पची पूपा ने समर्थ थता नथी, माटे जेम जेम बगवान आपनने कस्णी मा राखे, तेम तेम वधु राधी थाओ जोईए, जे भगवान जेम जेम मने वदु दुख देशे, तेम तेम वधु मारे वश्ट शे, अने पलमात्र मा राती छेते नहीं रहे, एवु समझीने, जेम जेम भगवान अती कस्णी देता जाय, तेम तेम अती राजी थाओ, पन कोई रिते दुख देखीने, अत्वा देना सुखसारो पाचोपक भरवो नहीं, इती वशनाम्रतम, ये रिते गरला प्रतम प्रकरन्नू, एक सट्मु वशनाम्रत जेते थाईू। स्वामी नारे, स्वामी वाद करीजे, एक दिव स्वामी सुता हता, ते बेठा थाई ने प्रश्ण पुछो जे, सारामा सारू ते शूँ छे, ने भुंडामा भुंडू ते शूँ छे, त्यारे कोई बोल्या नहीं, त्यारे स्वामी बोल्या जे, सारामा सारू ता भगवान ने आ साधूने विशे मनुषभाव आवे छे तेथी बिजू काई भूंडू नथी अने ते मनुषभाव ते शेने करीने आवे छे तो लोग, भोग, देह ने चोथो पक्षपात तेहने करीने मनुषभाव आवे छे तेमा जेवू पक्षपाते करीने जीवनुग भूंडू थाये छे, तेवू तो पंच विशे करीने पन नथी थातू ते पक्षे करीने तो गोपाडण स्वामीने माथे पाना नाख्या, ने जोडी माद देवता नाख्या, ते देवता ना काडनार आई बेठा छे एम कैने वड़ी बोला जे, एवो संस्कार तो अमारे माथे गणो थरो छे, ते मुख थकी क्या भाई नई, ने एवा अवडा पक्षे करीने मोटा सादून ना अवगुण लिदा छे, ते ने करीने तो भुत्नी योनी ने पाम्या छे अने वड़ी कोई हशे, ते पणपाम्य शे, ने ते पापे करीने खावी विष्टा, ने पीवी लगुशंका एवा दुख ने भोग्वे छे, पन सुकतो क्याई था आए नई स्वामी नारे, स्वामी वाद करीजे, एक दिवस स्वामी अर्धी रात रे उठी ने एम वाद करीजे, कितलाक एम जाने छे जे स्वामी अमारी कोर छे, ने कितलाक एम जाने छे के स्वामी अमारी कोर छे, पन अमारो अभिप्राय तो मोटा मोटा सद्गुरु पन जानी श त्यारे स्वामी बुल्या जे शुद्धूर जाने अने जे पतंग्यों होई ते सुर्युनों अभिप्राय जाने छे नथी जानतो ते मोटानों अभिप्राय तो जनाय जने ए सिध्धान्त वाद छे। इत्यादी अनेक प्रकारनों राजी पो हतो अने आ वर्तमान काले भगवानों शेमा राजी पो छे। तो नत्नी मायना वच्ना म्रत्मा भगवानों स्वरूप निर्दोष कयू छे। पर कडाई मुकी ने तक्या उपर ढड़ी गया। ने वड़ी एम बोल्या जे बिजु अधिक काई समझवानू नथी। ने एतलू समझवानू छे जे महरादने पुर्षोतम जानवा ने आ साधूने अक्षर जानवा ने आ बधाय अक्षर छे औने ओल्या मुळ अक्षर छे। ते पाण आई देधरी ने आव्या छे। एबे वात प्रथमना एको तिर्णा म्रत्मा कही छे। ने एबे वात ने तो नथी समझो ने ते विनातो पिंगण पुरान शिख्यो गाता वाता शिख्यो शिख्यो सर्वे सूर में एक राम नाम वोलवा न शिख्यो तो सिख्यो सर्वे गयो धूर में एवात अमदावात ना साधूनी आगण कई ने गाधी उपर हाथ नाख्यो स्वामिनाण अरे स्वामिय वात करीजे आग लगी चहु और अविद्या की अतिभारी अदो उर्द्व अरुमध्य दस दिश भुजा पसारी विशे भोग विलास कर्मी को कर्म दुडायो कवी गुणिपंडित जान ताही ले तहां डुबायो तेही वाक जान डारी विकट नरनारी आवरुती किये जनमकुंद मदमच्छर लग्यो माया वश कर लिये त्यारे रुप शंकरे कहो जे मुँरे तुहू एम जानतो जे अविध्या बीजे ठेकाने थी आही आवेचे ने अवेतो एम जणानू जे अविध्या आहींज रहीचे त्यारे स्वामी बुल्या जे अविध्यानू जन्म जाही छे औने बिजे ठेकाने तो अविध्यानू सास्रू छे ते ज्या त्या जहिने अविध्याने पोतानू रूप उगाडू करवू छे औने अमारे अमारू स्वरूप उगाडू करवू छे अने बीजाना मनमा तो एम छे जे, जुन्णा गण्णू तो स्वामी नहीं होई, त्यारे पड़ी भांगशे, पड़ महराद नी ने मोटा साधूनी द्रष्टी छे, तो सर्वो परिकरवू छे, ने विजलीनों जबकारों देखीने गधेडी ये पाटू नाखवा माड़ी, तेने करीने विजली आरस्वानी छे नहीं, पाटू नाखी नाखी ने पग तो भांगी जाशे, तेम अविद्याय करीने पोताना जीवनू तो भुंडू करशे, ने महराद नू निमोटा साधूनू कर्तव्य हशे, ते तो खोटू नहीं जथाए, स्वामी नाणहरे, स्वामे वात करीजे, आज तो सत्चंग्मा भगवान प्रगड विराजे छे, ने तो विश-विश वरस्टना संसार मुकिने क्यम चाले आवे, ने कामक्रुदादिक तो एवा बढ़िया छे जे, श्रिव ब्रह्मा दिक नी पन लाज लिदी छे, औने ए कामा दिक जेने विश्य आवे छे, तेने गड़ी जाए छे, ते आज तो महराजे ने मोटा सादुए ठोई राख्या छे, जेम ब्रह्मान थी पर महा जड़ छे, तेमा मोटा मोटा मच्च छे, ते ब्रह्मान नी समीपे आवे, तो ब्रह्मान ने पन गड़ी जाए एवडा मोटा छे, पन प्रद्युम्न ने चोकी मा राख्या छे, ते जो ब्रह्मान नी समीपे गड़वा आवे, तो माथा मा गड़ा मारे, तो करोडो जो जन जाता रहे, तेम कामक्रुधा दिक ने तो महराजे ने मोटा सादुए ठोई राख्या छे, ने तो आम रहवाई ने, एम कईने बो आरिव न थी, ने तो उडारी मुकिये, कैम जे पुर्थ्वीना मनुष्यने बेगा करिये, ने लुहार मात्र माडे लोडा गड़वा, ने आपडे माडिये सुरंगु दई ने उडारवा, तो चार पांच वरसमा चुरे चुरा करिने उडारी मुकिये, तेम कामक्रुधा दि गमेतिवा बढ़िया होए, पन जो मनमा धारिये, तो उडारी मुकिये, एमा काई शंशय न थी